दुनिया के छोटे लेकि निरर जीव जो किसी से नहीं ढरते जब निररता की बात आती है तो आकार हमेशा मायने ने रखता जान्रों के सामराजे में कोई छोटे जीव हैं जो बड़ा पंगा लेते हैं और अपने से बहुत बड़े जानरों से भिढ़ने से नहीं डरते इन निडर जानरों ने अपने वातावरन में जीवित रहने के लिए रक्षा तंत्र और रन्नितियों को अपना लिया है ऐसे में बात करते हैं निडर जीवों की नंबर एक पुराता है हनी बैजर ये चोटा स्थन पाई अपने उगर रवये और निररता के लिए जाना जाता है ये शेरों और मगर मच्छों सहित अपने आकार से कई गुना अधिक जानरों का सामना करने के लिए जाना जाता है हानी बैजर अकसर अफरेका और एशिया के कुछ हिस्सों के मूलिवासी चोटे मासाहरी स्तंधारी जी होती हैं जो कि दुनिया के सबसे कठोर जानरों की लिस्ट में आती हैं वही इनका वजन 22-35 पाउंड के बीच में होता है और इनकी लंबाई 22-30 इंच की होती है वही इनके छोटे पैर मजबूत होते हैं तेज पंजों के साथ कम जुके हुए और शक्तिशाली रूप से निर्मित होते हैं नमबर दो पर बात करते हैं तसमेनियन डैविल अपने छोटे आकार के बाफ जो तसमेनियन डैविल अपने कुरूरता और ताकत के लिए जाना जाता है इनके पास एक शक्तिशाली जबडा होता है जो हड्डियों को आसानी से कुचल सकता है जिससे ये एक दुर्जय शिकारी बन जाता है ऐसे में तसमेनियन डैविल के पास चोटे पैरों और बड़े सीर के साथ एक गठीला मांसल शरीर का निर्मान होता है उनके शरीर के लंबाई 65-80 cm यानि की 25-30 इंच और इनका वजन 6-12 kg यानि की 13-26 पाउंड होता है उनके चाती और दुम पर्ष सफेद निशान के साथ उनके काले फर होते हैं सिर्फ यहीं नहीं इनके काटने का बल 500 तरविंजा से 594 न्यूटन यानि की 124-134 पाउंड बल पर मापा गया है जो समाना कार के कुत्ते या हाइना से अधिक मजबूत है ऐसे में अपने शक्तिशाली जबडोर तेज दान्तों का उप्योग ये शिकार को अपना बनाने के लिए करते हैं जिनमें की छोटे स्तनपाई पक्षी और कैरिगन शामिल होते हैं पर आती है वूल्वरीन देखने में भले ही छोटी हो लेकिन अपनी दृड़ता और ताकत के लिए जानी जाती है वहीं वूल्वरीन मध्यम आकार के मासाहरी संधरी है जो की वीसल पावर से संबंदित है उनके पास एक मजबूत और मानसल शुरीर का निर्मान होता है जिनमें छोटे पैर और एक व्यापक सिर होता है वहीं पुष्णों का वजन आम तोर पर 20-25 पाउंड 9-25 किलोग्राम के बीच होता है और महिलाओं का वजन ज्यादा तर 17-26 पाउंड यानिके 8-12 किलोग्राम के बीच में होता है ऐसे में इनके पूँच के लंबाई 10 इंच यानिकी 25 सेंटीमीटर तक हो सकती है काटने के शक्ति के संधर्ब के बारे में बात करें तो वूल्वरीन के पास तेज और शक्तिशाली जबडे होते हैं जिसको प्योग हड्डियों को कुचलने और सक्त खाल को फाडने के लिए करते हैं ऐसे में उनके काटने कबल 200 से 300 पाउंड प्रति वर्ग इंच होने का अनुमान है जो के एक छोटे कुटे के बराबर है नंगर चार पर आता है स्टोट स्टोट भले ही चोटा हो लेकिन ये कुशल शिकारी और घोर प्रतियोगी होता है ये अप पाज पतला और सू विवस्तित शरीर है चोटे पैर और एक लंबी लचीली रीड है जो कि उन्हें आसानी से मूडने और मोडने के अनुमती देती है अब स्टोट का वजन आम तोर पर डेट सो से साड़े चार सो ग्राम के बीच में होता है और इनका शरीर की लंबाई 25 से 40 सेंटीमिटर के बीच में होती है काटने के बलके संदर्म में बात की जाए तो स्टोट के अकार के लिए इनके जबडे काफी मस्बूत होते हैं लेकिन बड़े मासाहारियों के तुलना में उनका काटना विशेश रूप से शक्तिशाली नहीं होता हाला कि उनके तेज दात और फुर्तीली शिकार श्रमता उन्हें अपने से बहुत बड़े शिकार को पकरने और मारने के अनुवती तो देती है अब स्टोट्स अपने भ्यंकर और आक्रामक शिकार विवहार के लिए जाने जाते हैं जिसमें बिजली की तेज गती और चपलता के साथ शिकार का तो उन्हें अपने विरोधियों के लिए मुश्किल शिकार बनाते हैं उनके पास पतला फुर्तीला शरीर है और आम तोल पर लगवग एक से दो फीट लंबाई के होते हैं और एक पूंच के साथ जो कि लगवग उनके शिरीर के लंबाई के समान ही होती है वहीं उनके शिर कि शाली पक्षी अपने आक्रामक सवभाफ और अपने से बहुत बड़े शिकार को नीचे गिराने के शमता के लिए जाना जाता है इसके पास अविश्वस्निय रूप से मजबूत पंजे होते हैं और ये बंद्रों और श्लोत जैसे जानरों को नीचे गिरा सकता है हार्प हार्पी इगल के पास एक प्रमुख घुमावदार चोंज के साथ एक बड़ा सीर होता है जिसका अप्योग अपने शिकार के मांस को अलग करने के लिए करता है ऐसे में पंखु की लंबाई 7 फीट यानिकी 2.1 मीटर तक हो सकती है जो इसे घने जंगल में माध्यम से ही आसा अपने शिकार के हड़ियों को कुचलने के लिए प्रयाप्त मजबूत हो जाते हैं नंबर साथ पर आता है ओटर्स ओटर्स यानिकी उद्बिलाव उद्बिलाव जल स्तंधारियों का एक परिवार है जो अपने चंचल और समाजिक विवहार चिकना फर और उत्कृष्ट त प्रमताओं के लिए जाना जाता है ऐसे में उद्बिलाव के तेरा अलग लग प्रजातियां हैं जिनका आकार चोटे पंजे वाले उद्बिलाव से लेकर विशाल उद्बिलाव तक है जिनका वजन सो पाउंड तक हो सकता है ऐसे में उद्बिलाव के शरीर सू विवस्तित होता है जो तैरने के लिए अच्छी तरह से अनुकूलित होते हैं वहीं उनके छोटे जिलीदार पैर और एक लंबी मांसल पूंच होती है जोने पानी के माध्यम से चलने में मदद करती है उनका फर मोटा और वाटर प्रूफ होता है जो तैरते समय उन्हें गर्म और सुखा रगता है ऐसे में उद्बिलाव के जबडे और नुकीले दांत होते हैं लेकिन उनके काटने का बल समान आकार के अन्यत जीवों की तुलना में विशेश रूप से शक्तिशाली नहीं होता वहीं इनके काटने का बल 200-300 प्रतिव वर्ग इंच होने का अनुमान है जो समान आ कर देते